Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, stray vacancy round का प्रोविजनल रिजल्ट आ चुका है और Cutoff जो हमने आपको पहले बताया था वही रहा है। मैं आपको यहां पर कैटेगरी वाइज Cutoff बताऊंगा, साथ में मार्क्स भी बताऊंगा कितने मार्क्स पर क्या Cutoff रही है। Cutoff काफ़ी हाई रही है, यानी कि एक मार्क्स का ही डिफरेंट रहा है जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी कैटेगरी में। तो तो एक बार हम पहले Cutoff देख लेते हैं। तो MBBS की Cutoff अगर देखें तो ओपन कैटेगरी की जो Cutoff रही है 22,706 रैंक, जिसके 596 मार्क्स थे, दीपू medical college आसाम का मिला है। ईडब्ल्यूएस 23,501 रैंक पर, जिसके 595 मार्क्स थे, तमिलनाडु का कॉलेज मिला है। ओबीसी कैटेगरी में 22,722 रैंक पर, जिसके 596 मार्क्स थे, जॉर्म medical college मिजोरम मिला है। इन तीनों की Cutoff हमने सेम प्रेडिक्ट की थी। आज भी मैंने वीडियो बना के यही Cutoff बताई थी और आज से तकरीबन 15 या 20 दिन पहले भी यही Cutoff बताई थी और जब रिजल्ट आया था तब भी मैंने यही Cutoff बताई थी लास्ट राउंड की, और वो Cutoff बिल्कुल एक्यूरेट गई है। यानी कि Cutoff के मामले में हम जो एक्सपेक्टेड Cutoff प्रेडिक्ट करते हैं उसके मामले में हम बिल्कुल खरे उतर रहे हैं। इसके बाद एससी कैटेगरी की अगर हम बात करें one lakh twenty two thousand triple four, यानी कि फोर फिफ्टी फोर मार्क्स जिस कैंडिडेट्स के हैं उसको विरुधुनगर medical college तमिलनाडु का मिला है। एससी कैटेगरी के लिए हमने 453 मार्क्स Cutoff प्रेडिक्ट की थी। एसटी कैटेगरी की one lakh fifty three thousand four hundred thirty three six rank पे, जिसके मार्क्स है 423, Raja Muthiah medical college sorry Raiganj medical college West Bengal का मिला है। इसके लिए हमने 420 Cutoff प्रेडिक्ट की थी, ये 423 Cutoff रही है। BDS Category की बात करें तो ओपन के लिए 547, ईडब्ल्यूएस 545, ओबीसी 545, एससी 408 और एसटी 345 Cutoff रही है। इसमें MBBS का stray vacancy round last round है। इसके बाद अभी mop up टू होना है MBBS सॉरी BDS और बीएससी नर्सिंग के लिए। मैंने आपको प्रोविजनल Cutoff बता दी है, कल इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और इसकी 28 तक लास्ट ज्वाइनिंग रहेगी stray vacancy round के लिए। तो ये Cutoff है stray vacancy round की। बाकी अपडेट्स के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।